हाँ जी तो क्या हाल चाल। आज मेरे मम्मी पापा की एक्सीडेंट में डेथ हो गई और उसकी खुशी में आई I mean mean, गम में मैं ढोल बजा रहा हूँ। और ऐसा कहा जाता है हमारे यहाँ, अगर सुबह सुबह तुम धूप में ढोल बजाओगे तो उनकी आत्मा को शांति मिलेगी। लेकिन मेरे साथ बहुत बुरा हो रखा है, आज मैं खुशी में ढोल नहीं बजा रहा हूँ, मैं गम में एक ढोल बजा रहा हूँ। मेरे पापा एक बहुत ही अमीर आदमी थे और वो मेरे लिए एक ये आलीशान सा बंगला छोड़ गए। व्यू देखो यार कितना बढ़िया दिखता है सुबह सुबह। लेकिन ये बहुत दिक्कत वाली बात है क्योंकि मेरे पापा के पास 500 करोड़ की प्रॉपर्टी थी। अरे तनीषा डार्लिंग बाद में कॉल कर लेना, अभी बिजी हूँ मैं। पहले मैं ढोल वोल बजाना अपना कंप्लीट कर देता हूँ जिससे मेरे मम्मी पापा की आत्मा को शांति मिले। अब वैसे मैं तुम्हें बता देता हूँ कि उनकी रात कार एक्सीडेंट में मौत हो ढोल पीटना वीटना बंद हो गया है। मैं जरा अपने घर का मुआयना कराऊँ। मेरे मेरे घर में तीन सदस्य और हैं, हमारे दादाजी, मेरी दादी और मेरी बड़ी बहन। अभी मेरी बड़ी बहन की शादी नहीं हुई है और जो हमारे बुढ़े हैं, आई मीन दादाजी हैं, उनको बीड़ी फूकने के अलावा और कुछ काम नहीं है। पहले मैं उनसे जाके बात करता हूँ क्योंकि हमारी फैमिली में एक और आदमी है, मेरा बड़ा भाई, इस लॉस सैंटोस का गैंगस्टर। उसने मेरे पापा की सारी जायदाद हड़प ली और वो सारी जायदाद मेरे दादाजी के नाम पे है। अब मैं अपने दादाजी को थोड़ा सा मक्खन मारूंगा, आई I mean mean, मक्खन क्या मारूंगा यार, इनकी देखभाल तो मैं ही करता हूँ, मेरी दादी, मेरे दादा और मेरी बड़ी बहन की। तो अब हेलो हेलो दादाजी।
बेटे बेटे फ्रैंकलिन आ गया तू। बीड़ी बीड़ी बेटे बीड़ी बीड़ी में जो मजा है ना बेटे फ्रैंकलिन, किसी चीज में नहीं है ऐसी बीड़ी। आय हाय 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 हाय, सुबह शाम बीड़ी फ्रैंकलिन, सुबह शाम बीड़ी, बहुत मजा आता बेटे, बेटा बहुत मजा आता बीड़ी पीने में। बस ऐसी बीड़ी मिल जाए, ऐसी बीड़ी मिल जाए, सुबह शाम बीड़ी मिल जाए बेटा। <coughs> बेटे फ्रैंकलिन, बेटे तू कुछ बात करने आया क्या, मुझे बता दे बेटे, तू बहुत अच्छा बेटा है बेटे।
ये जो चारों तरफ की हड्डियां चमक रही है ना तुम्हारी, ये बीड़ी पीने से ही चमक रही हैं। मैं बात ये करने आया था कि हमारी जो जायदाद है 500 करोड़ की, वो शेर ने मार रखी है। शेर तो याद होगा तुम्हें, मेरा बड़ा भाई।
हाँ बेटे फ्रैंकलिन, क्यों नहीं याद है, तेरा बड़ा भाई शेर बेटा बहुत बदमाश आदमी वो बेटे।
अरे बदमाश होगा अपने घर का, तुम्हारी सारी जायदाद मान ली उसने, तुम्हारी थी ना वो। अब मैं कहाँ से पैसे लाऊं तुम्हें खिलाने के लिए? मेरे पास एक फूटी कौड़ी नहीं है, मैंने चड्ढा नहीं बदला है अपना दस दिन से। अब मुझे जायदाद तो उससे अपनी चाहिए, या तो मैं किसी वकील का इंतजाम करूंगा या तुम्हें लेके जाऊंगा अपने साथ। मुझे चाहिए ना जायदाद, मैं भी तो हिस्सेदार हूँ। जब पापा हमारा हिस्सा करके गए थे तो हम दोनों का हिस्सा करा था ना उसमें आधा आधा, वो सारी लेके बैठ गया। तुम बीड़ी पीते रहना, तुम कुछ मत करना, तुम्हें तो चाहिए नहीं, बस बीड़ी दे दो, खाना वाना कुछ दे मत। मैं अपनी दादी की देखभाल करता हूँ, सबकी देखभाल करता हूँ। अभी सिमरन है, वो बड़ी है हमारी, इसकी शादी करनी है मुझे। मैं कहाँ से लाऊंगा दादाजी पैसा? सारा पैसा तो वो शेर मार के बैठ गया। तुम कुछ कहोगे, कैसे ले मैं उससे अपनी प्रॉपर्टी?
बेटे फ्रैंकलिन मुझे बीड़ी पीने दे बेटे, बेटे मुझे बीड़ी पीने दो। ओहो बेटे बड़ा मज़ा आ रही है बीड़ी पीने में बेटे।
नहीं दादी तुम बताओ, मैं गलत कह रही हूँ? जब हमारा पापा हिस्सा बांट के गए थे तो मुझे आधा हिस्सा मिलना चाहिए नहीं चाहिए? अब ये बुढ़ा तो सुनता नहीं, I mean दादाजी तो सुनते।
बेटे फ्रैंकलिन क्या कह रही है बेटे?
नहीं नहीं दादाजी मैं कह रहा हूँ कि तुम तो सुनते नहीं हो मेरी। अब मेरे पास वकील के पास जाने के लिए भी पैसे नहीं है, तो मैं कहीं से तो इंतजाम करूंगा पैसों का, या तो मैं दादी से लूंगा। दादी की दवाई भी चल रही है, तुम्हारा अभी लीवर का ऑपरेशन कराया है, आधे टाइम तो तुम सब बीमार रहे हो। नहीं मैं कैसे करूंगा ये सब मुझे बता दो। नहीं एक आइडिया बता दो। और चलो तुमसे इतना भी नहीं हो रही है तो मैं तुम्हें ये मैप दिखा देता हूँ ना। यो है हमारी सारी जमीन, देख रहे हो तुम नीचे को देखो, हो सामने वाली जो बिल्डिंग है ना वहाँ है हमारी सारी जमीन। या तो मैं पुलिस वाले के पास जाऊंगा कि शेर ने सारी जमीन मार रखी है हमारी। यो जमीन देख के मुझे रोना आता, हमारा इतना आलीशान बंगला, बारह हेलीकॉप्टर है हमारे पास, तेरह सुपर कार है, वो सब शेर ने मार रखी। नहीं दादाजी मेरा क्या, नहीं मुझे जानना है मेरा क्या, मैं क्यों गरीब रहूं, मैं क्यों घूमूं उस एक चड्डे में? मुझे वो सामने वाली प्रॉपर्टी चाहिए, वो जो आलीशान बंगला दिख रहा है ना सामने, मुझे वो चाहिए, कैसे भी करके चाहिए दादाजी।
बेटे फ्रैंकलिन मेरी बीड़ी खत्म हो गई बेटे, बेटे दूसरी बीड़ी ला दे बेटे, तेरा बहुत भला होगा बेटे, ला दे बेटे।
तुमसे बात ही करनी बेकार है, मैं जा रही दादी के पास। नहीं दादी जी तुम भी बताओ, नहीं तुम बताओ ना मुझे, मेरी बात गलत है? तुम्हें भी सिगरेट पीने की आदत पड़ गई। अरे दादी मेरी एक बात तो सुन लो, या तो तुम दादा को समझा दो, इनका अंगूठा लगवा के शेर ने सारी प्रॉपर्टी अपने नाम कर ली है। अब तुम तीनों को मैं इस घर में रखता हूँ, मैंने किसी चीज की कमी रखी है? तीन टाइम का मैं तुम्हें खाना देता हूँ, मेरी बात गलत है? तुम बता दो। एक बार तुमने दादी जी मुझे कह दिया ना, दम पे दम मार रही हो तुम, कुछ दिनों में तुम्हारा भी लीवर का ऑपरेशन कराना पड़ेगा दादा की तरह। अरे बोल लो भाई, मुझसे किस बात का गुस्सा हो तुम? कोई आदमी मुझसे इस घर में बात नहीं करना चाहता, एक भी आदमी। यो हमारी बड़ी बहन, इसको ही समझा लो सिमरन को, या इसकी शादी करा दो। सिमरन तू कभी मान जाया कर, इस फोन को रख दिया कर, तेरी शकल बेकार हो गई फोटो खींच खींच के, तुझे चैन नहीं पड़ती क्या? तेरी हमें शादी भी करानी है, तुमने मेकअप कर करके सारा मुंह खराब कर लिया। हम कहाँ से कराएंगे, कहाँ से तेरे लिए यंग हैंडसम लोंडा ढूंढ के लेके आएंगे लॉस सैंटोस में? इतना कहने के बावजूद भी फोन नहीं रख रही हो सिमरन। मत रखे तू, तू हजार फोटो खींच, दो हजार फोटो खींच, मेरा सर मत खा। मैं जा रहा हूँ भाई, मैं कुछ करके छोड़ूंगा, मैं जाऊंगा आज बाहर, मैं कुछ ना कुछ करके छोड़ूंगा, लेकिन मैं तुम्हारे साथ नहीं रहूंगा। देखो अब भी किसी को फर्क नहीं पड़ लिया, मैं यूं कह रही हूँ तो जा रही बाहर, ना कोई खाने को पूछ रहा ना किसी चीज को। दादाजी तुम्हें भी फर्क नहीं पड़ता मेरे बाहर जाने से?
बेटे फ्रैंकलिन बेटे दूसरी बीड़ी लगा ली मैंने, बहुत मजा आता बेटे बीड़ी पीने में। आय हाय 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 फ्रैंकलिन बेटे तू भी।
मुझे नहीं चाहिए यार तुम्हारी बीड़ी, अपने पास रखो तुम बीड़ी। मुझे जायदाद चाहिए वो 500 करोड़ की, कैसे भी मैं लेके रहूंगा। सोच सोच के मेरे सर में दर्द हो गया, रात से मैं सोया नहीं हूँ ढंग से। और तुम्हें तो किसी बात की परवाह है नहीं, तुम्हारे हिसाब तो हम रोड पे आ जाएं या मैं दस दिन से कच्छा ना बदलूं अपना। तुमने तो एक महीने से वही कपड़े पहन रखे, तुम्हें तो फर्क पड़ता है। मैं जा रही हूँ स्विमिंग पूल में नहाने, एक आध डुबकी तो मान लूं, तुम तो पता नहीं कितने सालों से नहीं नहाए होंगे। सुबह सुबह मैं मोटर चला देता हूँ तो ये स्विमिंग पूल भर जाता है, वरना तुम्हारे बस की तो यो भी ना लगा दी डुबकी। आय हाय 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 मजा आ गया, सुबह सुबह पानी ठंडा ठंडा। एक डुबकी मैं सोच रहा हूँ जकूजी में ही मार के आऊँ। अब मेरा डुबकी मारते सर का सारा दर्द गायब हो गया। अब मुझे शेर के सर में दर्द करना, उसने जो प्रॉपर्टी मार रखी है ना मेरी, इसमें से निकल जाऊँ। मुझे कोई वकील ढूंढना है अपना, जिससे अपने पेपर तैयार करूंगा और उसकी सारी प्रॉपर्टी मारूंगा।
शेर प्रॉपर्टी ऐसे नहीं छोड़ेगा, या तो मुझे किसी वकील का इंतजाम करना होगा या मुझे अपना कोई दोस्त ढूंढना होगा जिसके पास हथियार वथियार हो, मस्त गाड़ी वाड़ी हो, और उसको ले जाके मैं कब्जा कर लूँ उसकी प्रॉपर्टी पे। अब साला हमारे पास कोई गाड़ी भी तो नहीं है। यो दहेज में मिली थी मेरे पापा को यो साइकिल। नहीं तुम इस साइकिल को देखो जरा एक बार, वहाँ शेर तेरा सुपर कार चला रही है और मैं उसका भैया यो साइकिल पे घूम रहा हूँ। मुझे शर्म आती है यार। एक तो ये चलती बहुत धीरे है, अगर मैं इससे कहीं जाऊँगा तो पाँच सौ साल में पहुँचूंगा। कोई खैर कोई बात नहीं, अभी मुझे इससे काम चलाना पड़ेगा। अब मैं मैं घर पे तो कह के आया हूँ दादाजी से कि मैं वकील ढूंढने जा रही हूँ, लेकिन आज मैं देख के आता हूँ कौन सी पिक्चर लग रही है रोज सेंटोस। जेब में पैसे हैं नहीं और सपने देखो कितने बड़े बड़े देख रही है। मैं होंगे भाई एक दिन मेरी जेब में इतने पैसे होंगे, पूरा थिएटर खरीद दूंगा, पूरा सिनेमा हॉल खरीद दूंगा। पता दुख किस बात का होता, जब मैं ये साइकिल लेके रोड पे निकलता हूँ ना और ये बड़ी बड़ी गाड़ी वाले मेरे सामने हॉर्न बजा के आते हैं। कोई बात नहीं, अपने पास भी एक दिन बहुत पैसा होगा। तुम जरा ये पोस्टर देखो, आज ये वाली फिल्म लग रही है हमारे यहाँ, स्पेस मनी थ्री जीरो। भाई आज पैसे होते ना ये वाली मूवी मैं देख के आता। खैर कोई बात नहीं, अभी मैं दिल पे पत्थर रख के अपना वकील ढूंढने जाता हूँ। वकील तो मैं आज ढूंढ के रहूँगा, कैसे भी ढूंढूंगा, कुछ भी करके ढूंढूंगा, लेकिन ढूंढूंगा। ओह, ढूंढने से याद आया, मेरे पापा का एक पुराना वकील है जो मेरे पापा के सारे काम संभालता था ना, और वो हमारे घर की ऊपर वाली पहाड़ी पे रहता। उस वकील के घर की ना एक खासियत है कि उसके घर में छत ही नहीं, मतलब है ना ये अजीब बात। और इस पहाड़ी पे साइकिल चढ़ते हुए मेरा दम निकल जाएगा, मेरी सारी हड्डियां चूर चूर बोल जाएंगी। भाई इतना रोना आता ना मुझे, जिस दिन साला पैसा आ गया ना, जिस दिन पैसा आ गया ये सारी साइकिल वाइकिल तोड़ दूंगा मैं अपनी। बहुत गुस्सा आता है यार। खैर वकील के घर तो मैं पहुंच गया हूँ। वकील साहब, अजी वकील साहब, वकील साहब, ओ एक मिनट, वकील साहब यहाँ क्या कर रहे हो तुम? नहीं यो टब में क्या कर रहे हो तुम, ये मुझे बता दो।
My child, I am doing just kidding, you know I am doing some work.
What happened to you? There is something happened to you my child, please. वकील साहब मुझे इतनी इंग्लिश समझ में नहीं आती, मुझे हिंदी में बोल लो। खैर तुम रहने दो, मैं अपनी बात मैं अपनी बात बता रहा हूँ तुम्हें। तुम मेरे पापा को तो जानते होंगे, रमेश को, जो आपके पास काम कराने आते थे, पहाड़ी के नीचे वाला जो बंगला है वो हमारा ही है। तो अभी मेरे पापा की एक्सीडेंट में रात मौत हो गई।
My child, how this is all happen my child.
अरे यार वकील साहब मुझे इंग्लिश समझ में नहीं आती, तुम मेरी बात सुन लो। मेरी बात का मुद्दा यो है, मेरे पापा की एक्सीडेंट में रात डेथ हो गई और मेरा जो भाई है शेर, उसने सारी प्रॉपर्टी मार ली, मुझे वो आधा हिस्सा नहीं दे रही। या तो तुम मुझे पेपर बना के दो या मेरे साथ में पुलिस के पास चलोगे जिससे मुझे आधी प्रॉपर्टी मिल जाए। कुछ हो सकता है तो तुम बताओ। इस वकील ने बिना कुछ कहे मना कर दिया कि कुछ नहीं हो सकता। और शेर को वकील साहब भी जानते कि वो कितना खतरनाक आदमी है, तो यहाँ से तो मुझे कोई हेल्प मिलने वाली है नहीं। वकील साहब ने कर दिया सीधा मना। मैं क्या करूंगा यार, मेरे सर पे इतना बोझ आ गया है ना, वकील ने ही मना कर दिया, घर में कोई मेरा साथ दे नहीं रिया, बुढ़ा बैठा हुआ बीड़ी पीता हुआ। अब मैं घर जाके ना एक बार दादाजी के साथ ट्राई करता हूँ। दादाजी, दादाजी आ गया आ गया मैं फ्रैंकलिन।
बेटे बेटे फ्रैंकलिन बड़ी जल्दी आ गया बेटे।
हाँ जल्दी आ गया, बहुत जल्दी आ गया है। पहले तो इसकी चेन सही कर दूं मैं साइकिल की, यो कहीं भी उतर जाती। मेरे सर में दर्द हो गया है, मुझे बहुत बेइज्जती फील होती है लॉस सैंटोस में। मेरा सारा नाम डूब गया, मेरे सारे दोस्त चले गए। किसकी वजह से? शेर की वजह से। जब से उसने हमारी सारी प्रॉपर्टी मैं वकील साहब के पास गया था, पापा के जो वकील थे उन्होंने ही मना कर दिया कि कुछ नहीं हो सकता, शेर बहुत खतरनाक आदमी है, तुम कुछ नहीं कर सकते ना उससे प्रॉपर्टी ले सकते। लेकिन दादाजी मैं आपको एक बात बता दूं, मैं पीछा नहीं छोड़ूंगा शेर का, मैं अपनी प्रॉपर्टी लेके रहूंगा। जा रही हूँ देखो मैं अपनी साइकिल उठा के, प्रॉपर्टी तो मैं लेके रहूंगा। ये मत समझना कि मैं गरीब हूँ, मेरे पास साइकिल है और मैं कुछ नहीं कर सकता। मैं बहुत खतरनाक आदमी हूँ, मेरा नाम फ्रैंकलिन। यार ये बातें मैं कह तो रहा हूँ, लेकिन साथ में मुझे इतना रोना आ रहा है ना, वो टेढ़ी मेढ़ी साइकिल साली पैंडल मार मार के मेरी सारी टांगे दुख गई यार। एक तो ये बड़ी बड़ी गाड़ी वाले आके ना मेरी जलाते हैं, हॉर्न मार मार के जाते हैं। साला एक आदमी मुझे बहुत देर से ना पीछे से हॉर्न मार रिया। एक मिनट रुकियो जरा, एक मिनट रुक, मैं साइकिल रोकने दे। हाँ भाई क्या बात है, मैं इसको तो मान नहीं सकता वरना ये मुझसे पैसे ले लेगा। मैं अपनी मैं अपनी साइकिल पे लात बजा लेता हूँ। ले ले, अबे भूतनी साला तेरे पूरे खानदान को बुखार हो जा भूतनी के। आय रे, मैं साइकिल को और मारूंगा और मारूंगा, मुझे गुस्सा आ रही है बहुत। एक मिनट, मुझे कुछ याद आया, साइकिल को मारने से कुछ नहीं होगा, मुझे अपने एक दोस्त की हेल्प लेनी पड़ेगी। मेरे फूफा का लोंडा भी तो रहता लॉस सैंटोस में, अब मुझे सुहेल के पास जाना पड़ेगा। सुहेल मेरी जान में आ रही है, तू करेगा मेरी हेल्प। दोस्तों मिलते हैं अगले एपिसोड में सुहेल के पास, अब वही प्रॉपर्टी दिलवाएगा मुझे शेर से। Bye bye, see you later दोस्तों।